Hello students, we are doing chapter number 18 Minerals and Power Resources and today's topic is non-conventional energy sources. तो नॉन कन्वेंशनल एनर्जी सोर्सेज वो हैं जिनकी डिमांड जो है वो बहुत ज़्यादा है। इनकी डिमांड ज़्यादा होने के कारण नए नए तरीके ढूंढे जा रहे हैं non conventional source of energy के, ढूंढे जा रहे हैं कि किस तरह से नॉन कन्वेंशनल सोर्सेज जो हैं वो और बना सकें। जो हमारे कन्वेंशनल सोर्सेज थे वो कैसे थे? फास्ट डिप्लीटिंग, यानी कि जल्दी ख़त्म होने वाले सोर्सेज थे। लेकिन जो नॉन कन्वेंशनल सोर्सेज हैं ये किस तरह के सोर्सेज हैं? ये रिन्यूएबल हैं, यानी कि इससे रिन्यू किया जा सकता है और ये इनएग्जॉस्टिबल हैं, यानी कि ये ख़त्म होने वाले नहीं हैं। जैसे कि विंड एनर्जी, सोलर एनर्जी, ये सब क्या है? नॉन कन्वेंशनल सोर्सेज हैं और ये बहुत ज़्यादा मात्रा में पाए जाते हैं और ये पॉल्यूशन फ्री और इको फ्रेंडली भी हैं। इसी कारण इन सोर्सेज को एनर्जी ऑफ the future भी बोला जाता है। तो जो सबसे पहला सोर्स है वो कौन सा है? Solar energy. Solar energy किससे बनती है? सन की हेल्प से सोलर एनर्जी जो है क्रिएट की जाती है। पुराने समय में क्या होता था, सन की एनर्जी को क्रॉप्स उगाने के लिए और सुखा गेहूं सुखाने के लिए, कपड़े सुखाने के लिए और सोल्ट, सी से सोल्ट निकालने के लिए यूज़ किया जाता था। लेकिन आजकल के टाइम में सन की हेल्प से क्या बनता है, सनलाइट की हेल्प से सोलर एनर्जी क्रिएट की जाती है। जो ट्रॉपिकल रीजन्स हैं वहाँ पर सोलर एनर्जी जो है वो काफ़ी ज़्यादा मात्रा में अवेलेबल है, क्योंकि वहाँ पर <clears throat> धूप जो है वो ज़्यादा होती है। और साइंटिस्ट ने काफ़ी सारे तरीके डेवलप किए हैं। उन तरीकों के साथ उन्होंने एक तरीका डेवलप किया जो था फोटोवोल्टिक सेल्स। फोटोवोल्टिक सेल्स क्या करते हैं, ये सनलाइट को डायरेक्ट इलेक्ट्रिसिटी में कन्वर्ट कर देते हैं। फोटोवोल्टिक सेल क्या करते हैं, सनलाइट को डायरेक्ट इलेक्ट्रिसिटी में कन्वर्ट कर देते हैं, जिसकी हेल्प से हम सोलर कुकर चला सकते हैं, वाटर हीटर्स चला सकते हैं, स्ट्रीट लाइट्स चलती हैं, सोलर पंप्स आ गए हैं, सोलर पॉन्ड्स बनने लग गए हैं और वहाँ पर हीट एनर्जी बनती है जो कि सनलाइट से यूज़ की जाती है। नेक्स्ट जो सोर्स है वो है विंड एनर्जी। पहले क्या होता था, जो विंड है यानी कि हवाएं हैं, तेज़ हवाएं, उन उसको विनोइंग के लिए और अपनी बोट्स को चलाने के लिए, विंड मिल्स चलाने के लिए यूज़ किया जाता था। लेकिन अब जो विंड एनर्जी बनाने के लिए ये सारी विंड्स यूज़ होती हैं, इसमें क्या होता है कि जो विंड मिल्स की हेल्प से इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है, जो हवा चलती है तेज़ से, उससे इलेक्ट्रिसिटी बनाई जाती है। और विंड मिल्स जो हैं ये पूरी इस तरह से डिज़ाइन की गई हैं कि ये इलेक्ट्रिसिटी जनरेट कर सकें। और बहुत बड़े बड़े विंड फार्म्स यानी कि फार्म्स में विंड मिल्स लगाई गई हैं और बहुत ज़्यादा मात्रा में लगाई गई हैं। और ये कहाँ पे मिलती हैं ज़्यादातर विंड मिल्स आपको? कोस्टल एरियाज़ में। कोस्टल एरिया में क्यों होती हैं ये? क्योंकि वहाँ पर हवा जो है वो तेज़ चलती है। या फिर ये आपको कहाँ मिलेंगी? जहाँ पे माउंटेन पास पासेस होते हैं, जहाँ पर बहुत ही स्ट्रॉन्ग और स्टेडी विंड्स चलती हैं।
और Germany, Denmark, Spain, China, UK, USA, India, यहाँ पर सब जगह जो है विंड फार्म्स जो हैं वो बनने शुरू हो गए हैं, जो कि इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करते हैं हवा की मदद से। नेक्स्ट जो सोर्स है वो है जियोथर्मल एनर्जी। ये इस तरह की एनर्जी है जो कि अर्थ के बीचों बीच स्टोर की गई है। ये एनर्जी कहाँ से आती है? हॉट स्प्रिंग्स होते हैं, जो गर्म पानी वाली झीलें होती हैं और जो ड्राई और वेट स्ट्रीम्स होती हैं, वहाँ से ये एनर्जी जो है वो ली गई है। यूएसए और आइसलैंड में जो है ये सबसे ज़्यादा एनर्जी जो है वो वहाँ प्रोड्यूस होती है। वहाँ पर जियोथर्मल एनर्जी की हेल्प से इलेक्ट्रिसिटी बनाई जाती है। इसके अलावा Italy, Japan, New Zealand, Russia, Turkey और इंडिया इस एनर्जी को बनाने का पूरा जो काम है वो अभी कर रहे हैं, उस पर वर्क चल रहा है। नेक्स्ट जो सोर्स है वो है बायोगैस। जितना भी ऑर्गेनिक वेस्ट होता है जो कि ह्यूमंस, एनिमल्स, डेड प्लांट्स और किचन वेस्ट होता है, उसको एक गैशियस फ्यूल में कन्वर्ट कर दिया जाता है जिसे कि बायोगैस बोला जाता है। इस गैस को हम कुकिंग के लिए और अपने घर को लाइट करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। बायोगैस जो प्लांट्स होते हैं वो बहुत अमाउंट में ऑर्गेनिक मैन्योर्स भी बनाते हैं जो कि हम अपने खेतों में भी यूज़ कर सकते हैं। इंडिया जो है वो इस टेक्नोलॉजी में सबका लीडर है क्योंकि इंडिया ने सबसे पहले ये टेक्नोलॉजी अपनाई थी। इसके बाद चाइना ने भी इसे इसमें काफ़ी ज़्यादा डेवलपमेंट कर ली है। Next is tidal energy. Tides क्या होती हैं? जब समुद्र का जो लेवल है, सी का जो लेवल है वो कम और ज़्यादा होता है मून और सन के कारण, उसे बोलते हैं टाइड्स। तो टाइड्स की हेल्प से जो एनर्जी बनाई जाती है, जो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट की जाती है, उसे बोलते हैं टाइडल एनर्जी। ये टेक्नोलॉजी अब तक डेवलप नहीं हुई है, लेकिन रशिया, यूके और इंडिया में टाइडल एनर्जी जनरेट होनी स्टार्ट हो गई है। Next topic is case study of multipurpose project in India. Here are some major multipurpose projects in India which have encouraged the growth of industries in their vicinity. The Bhakra Nangal project is the biggest multi-purpose project of India. It is constructed over the Satluj River and helped to irrigate the semi-arid region of northwestern India. It is a joint venture of Punjab, Haryana and Rajasthan. The large reservoir behind the Bhakra Dam is called the Govind Sagar. सबसे बड़ा जो प्रोजेक्ट है, मल्टीपर्पज प्रोजेक्ट है इंडिया का, वो कौन सा है? भाखड़ा नंगल प्रोजेक्ट है। ये सतलुज रिवर के ऊपर बनाया गया है और इसकी हेल्प से काफ़ी सारी जो सेमी एरिड रीजन है, जहाँ पर पानी की कमी है, वहाँ पर इरिगेशन भी मिलती है। और ये तीन स्टेट्स का जॉइंट वेंचर से मिलकर बनाया गया है। तीन स्टेट जो है इसमें अपना हिस्सा मानती हैं, पंजाब, हरियाणा और राजस्थान। उसके बाद हीराकुंड प्रोजेक्ट है, ये किस पे बना हुआ है? इसके अंदर हीराकुंड डैम भी आता है जो कि महानदी ओडिशा के ऊपर बना हुआ है। इस ये डैम जो है वो 4.8 किलोमीटर लंबा है और दुनिया का सबसे लंबा डैम जो है वो हीराकुंड डैम है।
इस डैम, ये डैम जो है पावर जनरेशन के लिए बनाया गया था। इसका ऑब्जेक्टिव था कि पावर जनरेट हो, फ्लड को कंट्रोल किया जाए, इरिगेशन दी जाए और वाटर ट्रांसपोर्ट की भी इम्प्रूवमेंट अच्छी हो। Next is DVC, Damodar Valley Corporation. ये एक जॉइंट वेंचर है किनके बीच में? वेस्ट बंगाल और बिहार के बीच में, जो कि दामोदर रिवर के ऊपर बनाया गया है और इसकी ट्रिब्यूटरीज पे भी बनाया गया है। इस प्रोजेक्ट का ऑब्जेक्टिव क्या था? Irrigation, power generation, flood control. और इसकी वजह से काफ़ी सारी एनकरेज हुई इंडस्ट्रीज़ की ग्रोथ भी, जो कि मिनरल रिच रीजन में हैं। Next project is Nagarjuna Sagar project. ये आंध्र प्रदेश में है और ये कौन सी रिवर पे बनाया गया है? ये कृष्णा रिवर पे बनाया गया है। ये क्या प्रोवाइड करता है? इरिगेशन फैसिलिटीज़ के साथ साथ ये इलेक्ट्रिसिटी भी जनरेट करता है और काफ़ी सारे जो ऐसे एरियाज़ हैं जहाँ पर पानी की बहुत कमी है वहाँ पर पानी भी पहुँचाता है। नेक्स्ट जो टॉपिक है वो है conservation of minerals and power resources. अब जो मिनरल्स और पावर रिसोर्सेज हैं इन्हें कंजर्व करके बचा कर कैसे रखा जाए? Modern technology has helped us to advise various method of extracting minerals from the earth. With increased industrial growth, the extraction of minerals has increased, <clears throat> tremendously causing gradual depletion in our mineral resources. These resources are ex- exhaustible, hence, if we are not careful, our mineral wealth might soon be completely exhausted. To prevent this, we must taking the following step. अब मॉडर्न टेक्नोलॉजी ने काफ़ी हेल्प करी कि मिनरल्स को धरती से कैसे निकाला जा सकता है, ये टेक्नोलॉजी ने हमें बता दिया। टेक्नोलॉजी बढ़ने के कारण, इंडस्ट्रियल ग्रोथ होने के कारण ये मिनरल्स जो हैं वो तेज़ी से धरती में से निकाले जा रहे हैं और इनको ख़त्म किया जा रहा है। इनको लिमिटेड कंट्रोल में लाने, क्योंकि ये मिनरल्स जो हैं ये एग्जॉस्टेबल है, ये ख़त्म होने वाले हैं। ऐसा तो नहीं है कि ये ख़त्म नहीं हो सकते, ये ख़त्म हो सकते हैं। तो बहुत सारे स्टेप्स जो हैं वो लिए गए हैं गवर्नमेंट के द्वारा इसको प्रिवेंट करने के लिए। वो क्या है? एफिशिएंट यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेज, यानी कि जो ये रिसोर्सेज हैं इनका एफिशिएंट यूज़ किया जाए, इन्हें वेस्ट ना किया जाए। Next is judicious and selective mining. Judicious and selective mining मतलब अगर आपको कहीं पे माइनिंग करनी है तो उसके लिए आपको कोर्ट से ऑर्डर्स लेने पड़ेंगे, लीगली आपको वहाँ माइनिंग करनी पड़ेगी। ये नहीं कि आप कहीं भी जहाँ भी आपका मन करे वहाँ से माइनिंग कर सकते हो। Next is using improve technique to minimise wastage during extraction. ऐसी टेक्निक्स लाई जा रही हैं जिसके कारण जो वेस्टेज है वो कम से कम हो जब मिनरल्स जो हैं वो धरती से निकाले जाएं। Next is recycling of resources. In resources को दोबारा दोबारा किस तरह यूज़ किया जा सकता है वो भी खोजा जा रहा है, वो टेक्निक्स भी आ रही हैं। Next is using alternative and inexhaustible energy resources. हमें ऑल्टरनेटिव या फिर वो एनर्जी रिसोर्सेज यूज़ करने चाहिए जो कि ख़त्म नहीं हो सकते। Next is using cheaper and more abundant alternatives of scarce minerals. जो मिनरल्स स्कार्स हैं यानी कि ख़त्म होने वाले हैं उन्हें कम से कम यूज़ किया जाए, उसकी जगह उनके ऑल्टरनेटिव यूज़ लिए जाएं।
जैसे कि इलेक्ट्रिसिटी बनाने के लिए पानी का यूज़ होता है तो पानी ख़त्म हो सकता है तो पानी को बचाने के लिए आप जो हैं वो सोलर एनर्जी का यूज़ करो और विंड एनर्जी का यूज़ करो, उसे बोलते हैं ऑल्टरनेटिव यूज़। अगर हम ये सारे स्टेप्स को इम्प्लीमेंट अच्छे से करते हैं तो हम अपने मिनरल और पावर रिसोर्सेज को बचा के रख सकते हैं और अपना इकोनॉमी का फ्यूचर जो है वो भी अच्छी तरह से बना सकते हैं। So with this topic your chapter is over. Hope you understand the chapter. Thank you so much.